अभी चावल बच जाए ना तो आप परेशान हो जाते हो ना, क्या करें, रात को वही चावल फिर से खाएँ, तो कोई बात नहीं, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत भी नहीं है। बचे हुए चावल को यूज़ करके ही आज हम बनाएंगे सुपर डुपर क्रिस्पी Dosa. को देखने से ही पता चल गया होगा ये कितना क्रिस्पी लग रहा है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज हमारा बचे हुए चावल से ही सुपर क्रिस्पी Dosa बनाने की प्रोसीजर। इसे बनाने के लिए आज मैं ले रही हूँ एक बोल के करीब ही चावल। इसे हम ब्लेंडिंग जार में डाल देते हैं और उसी बोल में हम लेंगे हाफ बोल से थोड़ा सा ज़्यादा ही हम लेंगे यहाँ पर सूजी। आप मोटी वाली सूजी, बारीक वाली सूजी कोई भी ले सकते हो। और उस बोल से ही हम डालेंगे हाफ बोल दही। दही थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए, अगर खट्टा है ना बहुत अच्छी बात है। दही डालकर इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। और उसी बोल में मैं यहाँ पर एक बोल पानी डाल रही हूँ और इसे अब हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, जैसे कि एक स्मूथ सा बैटर रेडी हो जाए। यहाँ पर हमारा एक स्मूथ सा बैटर बनकर रेडी हो चुके हैं। आप इसका कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हो, बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का हमें चाहिए। इसी कंसिस्टेंसी रहने से ही Dosa हमारा सुपर डुपर क्रिस्पी होगा। तो आप देख सकते हो इसका कंसिस्टेंसी। तो चलते हैं हम इसे एक बोल में पोर कर लेते हैं। तो इसे हम फर्मेंटेशन के लिए ज़्यादा देर तक तो नहीं, हाफ एन आवर के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और हाफ टी स्पून हम इसमें डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर। डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आधे घंटे के लिए फर्मेंटेशन के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये फर्मेंट हो रहा है ना, उसी बीच हम हमारे Dosa के लिए चटनी रेडी कर लेंगे। Dosa बिना चटनी के जैसा अधूरा सा लगता है। तो चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ हाफ कप पीनट्स। पीनट्स को हम थोड़ा सा ही रोस्ट करेंगे। यहाँ पर हमारा पीनट्स थोड़ा से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हाफ कप नारियल। नारियल को हम छोटे-छोटे पीसेस में डालेंगे। इसे हम इसीलिए भून रहे हैं कि ये चटनी ज़्यादा दिन तक रहेगी। अब हम इसमें डालेंगे तीन ग्रीन चिली और एक टुकड़ा अदरक। डालकर हम इसे थोड़ा सा और भून लेते हैं। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चना। ये रोस्टेड चना है, अगर आपके पास बिना रोस्ट वाला चना भी है आप उसे भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पर धनिया के डंठल डाल रही हूँ और थोड़ा सा मिंट लीव्स। रोस्ट करने से हमें यह फ़ायदा होगा कि ये ज़्यादा दिन तक चटनी हमारा स्टोर होके रहेगा, बिल्कुल ख़राब भी नहीं रहेगा और टेस्ट में भी बहुत ही ज़्यादा फ़र्क लगता है। तो इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं जब तक कि थोड़ा सा क्रिस्प ना हो जाए। के बाद हम इसे ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। उसी बीच हम, हम इसका आलू रेडी कर लेते हैं। आप इसके साथ आलू भी ले सकते हो या फिर सफ़ेद वाले मटर जो आता है ना वो भी ले सकते हो। तेल में हम थोड़ा सा राई, थोड़ा सा करी लीव्स और ग्रीन चिली का तड़का देंगे। चॉप किया हुआ प्याज डालकर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। ज़्यादा हम इसे फैंसी नहीं बनाएंगे, बहुत सिंपल रखेंगे। सिंपल से ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल देंगे बॉयल्ड आलू।
और आलू को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं नमक और हल्दी डालकर। पर कुछ बेसिक स्पाइसेस यूज कर रही हूँ। यहाँ पर हम डालेंगे हल्दी, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ही हम यहाँ पर सब्जी मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालकर आलू को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि आलू हमारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। ज़्यादा देर तक हम इसे बिल्कुल भी नहीं भुनेंगे। यहाँ पर हमारा आलू मसाला बिल्कुल रेडी। अब हम इसमें डाल देते हैं रोस्ट किया हुआ पीनट और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा आलू मसाला बिल्कुल रेडी है। चटनी भी ब्लेंड हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, चटनी के लिए तड़का रेडी कर लेंगे। थोड़ा सा तेल में राई, हींग, करी लीव्स और सूखी लाल मिर्च का तड़का देंगे। चटनी का पेस्ट रेडी है। अब हम इसमें डाल देते हैं लेमन। मैं यहाँ पर हाफ लेमन स्क्वीज कर रही हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चटनी का थिकनेस भी आप देख सकते हो बहुत अच्छा है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। कभी इस तरीके से ट्राई ज़रूर करना। अब हम चटनी को तड़का देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारा चटनी, आलू मसाला रेडी बिल्कुल हो चुके हैं। तो चलते हैं हमारा डोसा की तरफ। डोसा हमारा फर्मेंट हुआ है या नहीं, यानी कि डोसा बैटर बैटर हमारा अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। तो अब हम इसे दो मिनट के लिए क्विक विस्क देंगे। ऐसा करने से क्या होगा ना, बहुत अच्छे से फर्मेंट होगा। आप देख सकते हो कितने अच्छे से सिर्फ हाफ एन आवर में अच्छे से फर्मेंट हो चुके हैं। तो चलते हैं अब हम पैन की तरफ। आप लोहे की कढ़ाई हो या फिर आपके पास नॉनस्टिक हो, वो भी हो, आप ले सकते हो। आप देख सकते हो कितना पतला और कितना क्रिस्पी बना है। पहले हम डोसा बैटर को अच्छे से पोर करने के बाद इसे हम इस तरीके से राउंड राउंड घुमा लेते हैं जब तक ये बहुत पतला ना हो जाए। कभी-कभी किसका ना डोसा बनाने के बाद बैटर तो बन जाता है सही से, पर डोसा बन नहीं पाता है सही से। तो आप क्या करेंगे ना, गैस का फ्लेम हमेशा स्लो ही रखना। जब भी आप बैटर पोर करें ना, गैस का फ्लेम लो ही रखना, उसके बाद आप हाई कर सकते हो। और जब ये थोड़ा सा हो जाए ना, उसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल को स्प्रिंकल कर लेंगे और इसे उलट पुलट करके सेक लेते हैं। अब हमारा सुपर डुपर क्रिस्पी डोसा बिल्कुल रेडी है। मैं यहाँ पर आलू की जगह ले रही हूँ सफ़ेद वाले मटर की करी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप चाहे तो आलू मसाला भी ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। अगर वीडियो अच्छी लगी please like share and subscribe to my channel. Thanks for watching.